सो गाइज आज मैंने आपको Google Play Store की चार ऐसी इंपॉर्टेंट सेटिंग्स के बारे में बताया जो कि आपको जरूर पता होनी चाहिए, आपके बहुत काम की है। और एक सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज, Google Play Store को अपडेट कैसे करें। अरे भैया सब ऐप्स इससे अपडेट होते हैं, ये कहां से अपडेट होगा? तो यही आज मैंने आपको बताया। वीडियो बहुत काम की है, एंड तक देखना, बहुत नॉलेजेबल है। तो वीडियो में लाइक जरूर कर देना सभी लोग, यार आए हो तो यार एक लाइक तो करके जाया ही करो, और कुछ नहीं तो भैया लाइक तो कर दिया करो, और सब्सक्राइब कर लो चैनल को, मस्त मस्त वीडियोस आती रहेंगी। मैं उम्मीद करता हूं कि आप इस वीडियो से कुछ ना कुछ जरूर सीखेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो गाइज हम ओपन करते हैं प्ले स्टोर को।
Scan and pay. Window. Play Store.
Play store open करेंगे।
Play Store. Based on your recent activity. Space.
अब गाइज यहां पर हमको चलना है टॉप राइट कॉर्नर में जो आता है साइन इन एज वाले अकाउंट ऑप्शन में।
Signed in as account.
यहां पर सेटिंग में चलेंगे।
Settings. Play Store. Settings.
अब गाइज यहां पर हम सबसे पहले
Nav. Click to click to expand the authentication settings section.
click to expand the authentication setting, इस पे हम क्लिक करेंगे।
Authentication.
तो सबसे पहले हम सेटिंग आपको ये बताना चाहेंगे guys,
Biometric authentication for Google Play purchases on this device. On switch.
Biometric यहाँ पर verification to purchases application on this phone, इसको आपको गाइज ऑन रखना है। इससे क्या होगा गाइज, यहाँ पर आप Google Play Store से एप्लीकेशन अगर रेगुलर परचेज करते हो तो यहाँ पर हर बार आपको परचेज करने के लिए ईमेल आईडी का पासवर्ड डालना पड़ता है। लेकिन अगर आप इसको ऑन कर दोगे तो बस फर्स्ट टाइम आपको इसको ऑन करने के बाद ईमेल आईडी का पासवर्ड से कुछ भी परचेज करना है। उसके बाद नेक्स्ट टाइम जब भी आप कोई भी ऐप परचेज करोगे तो यहाँ पर आपका फिंगरप्रिंट लगेगा। सिर्फ इस फोन में ये सेटिंग लागू होगी। अगर आपकी यही ईमेल आईडी किसी और फोन में लॉगिन है तो उसके लिए लागू नहीं होगा, तो उसमें भी आपको ऑन करना पड़ेगा। तो यहाँ पर आप इसको ऑन रखिए ताकि बार बार आपको ईमेल आईडी का पासवर्ड ना डालना पड़े और आपके ये ऑथेंटिक बायोमेट्रिक से ही आपका ये ऐप परचेज हो जाए। तो ये काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज Google Play Store में है जो कि लोग ध्यान नहीं देते, तो आपको इसको भी ऑन रखना है।
Require authentication for purchases for all per- click.
तो ये मैंने आपको समझा दिया है।
Click to expand the family settings section.
अब फैमिली सेटिंग में देखते हैं कुछ इंपॉर्टेंट चीजें।
Family. Sign up for family library.
अब गाइज यहाँ पर यह है sign up for family library, ये एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। अगर आप कोई ऐप परचेज करते हो और आप चाहते हो कि आपके फैमिली में कोई और भी उसका यूज कर सके, तो यहाँ पर आप फैमिली लाइब्रेरी के लिए साइन अप कर सकते हो। अप टू पांच लोगों में आप उस एप्लीकेशन को शेयर कर सकते हो। मतलब आपने कोई ऐप परचेज किया, आपकी फैमिली में पांच मेंबर या कोई भी आपके दोस्त वोस्त हो, आप उनके यहाँ पर साइन अप करके पेमेंट डिटेल वगैरह आपको देनी पड़ती है यहाँ पर उनकी, तो वो एप्लीकेशन वो भी यूज कर सकते हैं। उनको आपकी ईमेल आईडी वगैरह यहाँ पर दिखाई देगी। सेटअप में जाने के बाद यहाँ पर बस आपको उनका पेमेंट मेथड वगैरह ऐड करना है, ईमेल आईडी वगैरह ऐड करनी है, तो ये सेटअप हो जाएगा। ज़्यादा कुछ मुश्किल नहीं है और ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। इसके ऊपर डेडिकेटेड अगर आपको वीडियो चाहिए तो आप कमेंट करके बता सकते हैं।
Parental controls off.
अब गाइज यहाँ पर अगला है पेरेंटल कंट्रोल्स। ये पेरेंट्स के लिए बहुत यूजफुल चीज़ है। अगर आप अपने बच्चे के लिए यहाँ पर सेट करना चाहते हो कि वो क्या क्या ऐप इंस्टॉल कर रहा है भैया, आपको पता नहीं चल रहा कुछ पीछे क्या इंस्टॉल हो रहा है, तो यहाँ पर आप इसको इनेबल कर सकते हो पेरेंटल कंट्रोल को, और अपना इसमें आप कंट्रोल सेट कर सकते हो और आप देख सकते हो कि क्या कंट्रोल भी कर सकते हो कि क्या क्या कर सकता है वो, यहाँ पर जाके दिखाते हैं।
Parental parent help.
Button. Parental controls are off.
ये ऑफ़ है।
Off. Parent. Set content restrictions. Disabled.
है ना, आप कंटेंट रिस्ट्रिक्शन सेट कर सकते हो कि भैया क्या क्या आपको रिस्ट्रिक्शंस लगानी है।
Set a restriction for each type of content. Disabled. Apps and games. Allow all, including unrated. Disabled.
देखिए ऐप्स एंड गेम्स तो आप कौन कौन सी ऐप्स एंड गेम्स वो इंस्टॉल कर पाए रेटेड है मतलब रेट वाली हो, या तो इसको आपको ऑन करना है और अपना फैमिली यहाँ पर अपने बच्चे की डिटेल ऐड कर सकते हो।
Films. Allow all. Stop recording.
फ़िल्म है ये सब तो ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ हो सकती है पेरेंट्स के लिए तो उसका यूज़ ज़रूर कीजिएगा। पता चलना चाहिए भैया चल क्या रहा है फ़ोन में कुछ।
Parent. Parent guide. Parent guide.
पेरेंट गाइड ये यहाँ पर कुछ नहीं है।
Click to expand the About Settings section.
यहाँ पर अबाउट सेटिंग सेक्शन में सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ आज की, है ना?
About. About Google Play.
अबाउट गूगल प्ले ये कुछ नहीं है।
Open source licenses.
आगे।
Play Store version. Version 33.5.16210 PR 4933210047.
Play store version guys यहाँ से आप प्ले स्टोर वर्जन चेक कर सकते हो और अपडेट कर सकते हो प्ले स्टोर को।
Update Play Store button.
ये एक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पर ऐड हुई है Google Play Store को अपडेट करने के लिए, है ना? यहाँ पर बहुत से लोग मेरे से पूछते थे कि भैया सब ऐप्स प्ले स्टोर से अपडेट होते हैं। अरे भैया प्ले स्टोर कहाँ से अपडेट होगा? तो दोस्तों प्ले स्टोर प्ले स्टोर से ही अपडेट होगा। कैसे अपडेट होगा? इस पर क्लिक करेंगे।
Google Play Store is up to date on top. Start recording on bottom. Understood. Button.
तो मेरा Google Play Store up to date है अंडरस्टूड पे क्लिक करेंगे।
Play.
तो अगर आपके पास अपडेट अवेलेबल होगी, मेरे पास थी, मेरे वीडियो बनाने से पहले चेक किया और अपडेट कर दिया भैया तो यहाँ पर अगर आपके पास अपडेट है तो आपको डाउनलोड पे क्लिक करना और ये अपडेट अपने आप हो जाएगा। तो Google Play Store को अपडेट रखना गाइस बहुत ज़रूरी है, क्योंकि यहाँ पर Google Play Store में लाखों करोड़ों ऐप्स है रेगुलर आती रहती है तो इसका अपडेट होना बहुत ज़रूरी है, यही अपडेट नहीं होगा तो फिर तो सब कुछ ही आउटडेटेड है। तो इस प्रकार आप अबाउट सेक्शन वाली सेटिंग में आके Google Play Store को एक क्लिक में अपडेट कर सकते हो, ठीक है।
Learn more.
तो बैक करेंगे यहाँ से।
Start. Home.
तो गाइज यहाँ पर इसी प्रकार आप जो है Google Play Store की एप्लीकेशन को अपडेट भी कर सकते हो और यही कुछ इंपॉर्टेंट सेटिंग्स थी चार जो मैंने आपको बताई जो आपके बहुत काम की है।
Stop.
तो उम्मीद है आपको सब कुछ समझ में आ गया होगा। कैसी लगी आपको वीडियो कमेंट करके बताइए, अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना, सभी के साथ शेयर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन को ऑल पर सेलेक्ट कर लो, ऐसी ही वीडियोस आपके लिए आती रहेंगी। व्हाट्सएप और टेलीग्राम ग्रुप में आप लोग व्हाट्सएप से जुड़ सकते हो, फीमेल्स अगर ग्रुप में जुड़ना चाहते हो तो वो भी वहां से जुड़ सकते हैं। अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो। ये वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।